हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और लगातार मेरी वीडियो के साथ बने होंगे। मैं मधु स्वागत करती हूं YouTube channel Isha family blogs में। कैसे हैं आप सभी? अभी मॉर्निंग का टाइम है, बिल्कुल सुबह के टाइम है और मैं बालकोनी खोलने आई ना, तो फिर मैं सोची अपना ब्लॉग भी स्टार्ट कर लेती हूँ। और ये देखिए सूरज भगवान के लाल किरण मतलब निकलने चालू हो गया है। आज मैं थोड़ा लेट जगी हूँ, पता नहीं कैसे नींद ही थोड़ा लेट टूटा है। और आज बेटी का स्कूल भी है तो मैं अपना झटपट काम निपटाऊंगी। और बेड पर एसी का रिमोट रखा हुआ था तो उसको अलमारी पर रख दी हूँ और मॉर्निंग के झाड़ू लगा रही हूँ। और आज लेट जगी हूँ ना तो हस्बैंड को बोली कि भी थोड़ा सा हेल्प आप करा दीजिए, सिया और अंश को भी आप नहला दीजिए तो मुझे थोड़ा हेल्प हो जाएगा, क्योंकि सिया का स्कूल जाना है और लंच भी बनाना है, lunch box, और सुबह में नाश्ता भी मैं कराती हूँ। कभी कार तो वो कर लेती है और कभी कार मतलब नहीं करती है, क्योंकि जैसे संडे को छुट्टी होता है ना उसको मंडे को भी स्कूल जाने के मन नहीं होता है। तो कल संडे था, आज मंडे है और ये आज का ब्लॉग आज ही जाएगा, क्योंकि मेरे पास कोई वीडियो नहीं था और कल मैं कोई वीडियो नहीं डाली थी क्योंकि संडे था। तो मैं सोची थोड़ा सा मैं भी रेस्ट कर लूँ, क्योंकि हस्बैंड जी घर पर थे तो मैं सोची चलो मैं भी रेस्ट कर लेती हूँ। और पूरे घर में झाड़ू लगाने के बाद अभी आ गई हूँ बेसिन के पास, मैं ब्रश कर रही थी तो मैं सोची थोड़ा सा ये भी शूट करके आप सबके साथ शेयर कर देती हूँ। और ब्रश करने के बाद मैं अभी किचन में आ गई हूँ। ये लहसुन है और दो हरा मिर्चा है जिसको छोटे छोटे टुकड़े में मैं कट कर ली हूँ और लहसुन के छिलका उतार ली हूँ। और यहाँ पर नमक मैं डाल देती हूँ और नमक डालकर अच्छे से मैं इसको कूट कर बारीक पेस्ट बना दूँगी, बिल्कुल बारीक बनाऊँगी। आज मैं सत्तू की पूड़ी बनाऊँगी तो उसके लिए मैं थोड़ा अलग तरीके से बना रही हूँ। सत्तू की पूड़ी तो मैं कई बार रेसिपी शेयर की हूँ, बाकी आज थोड़ा अलग तरीके से बना रही हूँ। और ये देखिए सत्तू है और उसमें मैं जो लहसुन मिर्चा नमक कूट के डाली हूँ बारीक करके पेस्ट, और इसमें जो प्याज है ना उसको भी मैं बारीक चॉप करके डाली हूँ। और ये है जीरा, भुंजा हुआ जीरा का पाउडर, अब बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाली हूँ, थोड़ा सा कलर आ जाता है अच्छा, बाकी टेस्ट के लिए नहीं डाली हूँ। और अभी मैं सरसों के तेल इसमें ऐड कर लेती हूँ। और सरसों के तेल ऐड करने के बाद मैं इसमें अजवाइन और मंगरेल, हम लोग तो अजवाइन ही मंगरेल बोलते हैं, पता नहीं आप सब क्या बोलते हैं, काला जीरा भी शायद इसको बोला जाता है। तो इसको डालकर अच्छे से हाथ से ही मिला लूँगी, हाथ से थोड़ा अच्छे से मिल जाता है तो मैं हाथ से अच्छे से मिला लूँगी। मिलाने के बाद मैं आटा निकाल कर भी गूँथूँगी, जल्दी से नाश्ता बनाऊंगी। तो ये देखिए मैं सत्तू को हाथ से मिला दी हूँ और अभी मैं आटा निकाल के लाई हूँ गूँथने के लिए। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा के भी एक अच्छा सा डोर सॉफ्ट बना लूँगी, ना तो ज़्यादा सॉफ्ट ना तो ज़्यादा सख्त। पूड़ी के आटा जिस तरह से रहता है उसी तरह से मैं इसको गूँथी हूँ अच्छे से, इसको मुक्की मार मार कर अच्छे से सॉफ्ट कर दी हूँ। और मैं इसको रेस्ट होने के लिए नहीं रखूँगी क्योंकि इतना मेरे पास टाइम नहीं है। जैसे टाइम रहता है तो दस पंद्रह मिनट के लिए आटा को सेट होने के लिए भी रख देते हैं। बाकी अभी मॉर्निंग का टाइम है, बेटी को स्कूल जाना है, उसको रेडी भी करना है, तो मैं जल्दी से इसको बना दूँगी। और मैं गैस पर पानी रख दी हूँ उबलने के लिए। जब पानी उबल आए तो इसमें थोड़ा सा तेल भी डालूँगी। और ये जितना मैं इस तरह से लोई करके इसमें सत्तू भरकर और चापिट बना रही हूँ हाथ के सहायता से ही, क्योंकि बेलन से चौकी यूज नहीं करूँगी इसमें। और इसको पानी में डालकर भी उबालूँगी। तो देखिए मैं इस तरह से एक लोई ले लेती हूँ बीच में, मतलब जिस तरह से पूड़ी वगैरह जैसे दाल पूड़ी बनता है उसी तरह से इसको भरकर और इसको हाथ के सहायते से चापिट कर लूँगी। आप देख सकते हैं मेरे पानी में उबाला आ गया है, तो उसमें थोड़ा सा तेल डाली हूँ। तेल डालने के बाद जितना ये पूड़ी मैं हाथ के से बना के रखी हूँ ना, तो मैं इसमें डाल दूँगी और इसमें उबालूँगी डालकर। और मैं आज बेलना और चकला को यूज नहीं की हूँ। और देखिए मेरा, इसको लिट्टी भी बोल सकते हैं, जैसे गोल गोल बनाते हैं ना तो उसको लिट्टी बोलते हैं। और मैं हाथ से चापिट कर दी हूँ तो पूड़ी बोल रही हूँ, बाकी इसको लिट्टी भी बोल सकते हैं, सत्तू वाली लिट्टी। तो ये इसको मैं अच्छे से पानी को निकाल कर और ठंडा कर दी हूँ। और ठंडा होने के बाद मैं तेल में डालती हूँ और तेल में डालकर अच्छे से उलट पलट कर इसको छान लूँगी रेड होने तक। और इस लिट्टी को थोड़ा ठंडा होने देना है, नहीं तो क्या है ना तेल में डालते मतलब पानी के छींटा थोड़ा भी रहेगा तो उड़ेगा। तो ये देखिए एक लिट्टी मैं निकाल दी हूँ, दूसरा भी लिट्टी निकाल लेती हूँ। और अभी अपनी बेटी के टिफ़िन भी मैं भर लूँगी। और ये देखिए लिट्टी को उलट पलट दी हूँ। और कल ही मैं बर्फ़ी बनाई थी और बर्फ़ी के रेसिपी आप लोग के साथ शेयर नहीं की थी, क्योंकि कल संडे था और बेटी का ड्रेस वगैरह सब धोना, प्रेस लगाना, मैं संडे के काम में बिजी हो गई, क्योंकि प्रेस वगैरह सब भी कल के काम में था और हस्बैंड जी भी घर पर थे, तो मैं कल वीडियो भी नहीं बनाई थी, थोड़ा सा कल के दिन व्यस्त रहा है। आज मंडे है और ये वीडियो मंडे के ही जाएगा। तो मैं अपनी बेटी के टिफ़िन में एक केला, दो बर्फ़ी और दो छोटे छोटे साइज़ के पुड़िया डालकर टिफ़िन लगा दी हूँ। और अभी यहाँ पर मेरी बेटी नाश्ता करके बैठी है, तो मैं इसको बैग को अच्छे से चेक कर लूँगी। और इससे बात कर रही हूँ तो ये बोल रही है ना कि मम्मी आज मुझे जाने के मन नहीं कर रहा है। मैं बोली कि नहीं, संडे को तुम रेस्ट की हो, आज तो जाना ही पड़ेगा। तो फिर मतलब ये ऐसे इसको ना संडे को जैसे छुट्टी हो जाता है ना, तो फिर मंडे को इसको जाने का मन नहीं करता है। और मैं इसको ड्रेस पहना दी हूँ और टाई वगैरह सब लगा दी हूँ। और मैं अभी इसको बाल के एक चोटी बना दूँगी, क्योंकि गर्मी के मौसम है ना, तो मैं इसके खुले बाल में स्कूल नहीं भेजती हूँ, बार बार मुँह पर आएगा और ये परेशान होगी। और ये इसका स्कूल के ही मतलब कैप है, इस पर स्कूल का नाम लिखा हुआ है आगे में। बाकी अंश ना उसी कैप के लिए मतलब इसके पास बार बार आ रहा था और रो रहा था कि मुझे ये कैप दे दो, तो मैं बोली थोड़ा देर के लिए अंश को दे दो, फिर जाते समय मतलब तुम ले लेना। तो अभी थोड़े देर के लिए सिया दे दिया अंश को। और अंश देखिए किस तरह से कैप पहन पहन कर चारों तरफ घूम रहा है और इसको बहुत अच्छा लगता है ये कैप <laughs> देखिए, हाथ से बहुत ज़्यादा अच्छे से मस्ती कर रहा है पहन कर। और मैं सिया को एक चोटी बना दूँगी और बहुत सारे क्लिप लगाकर इसमें बैंड भी लगा दूँगी कि मुंह पर बाल ना आए, क्योंकि गर्मी के मौसम है ना, थोड़ा सा भी बाल मतलब निकलेगा तो ये परेशान हो जाएगी। और ठंडी में तो ठीक भी रहता है कि बाल चलो खुला करके चले जाए, और गर्मी के दिन में मैं एक दिन भी मैं बाल खुला करके नहीं भेजती हूँ, हमेशा इसको एक चोटी बनाकर क्लिप वगैरह लगाकर।
ही स्कूल भेजती हूँ। ये देखिए मैं बैंड लगा देती हूँ। बैंड लगाने के बाद मैं इसको मास्क लगा दूँगी, क्योंकि अभी स्कूल में बिना मास्क के अलाउ नहीं है बच्चे को, तो बच्चे रेगुलर ही मास्क पहन के जाते हैं। तो ये कैप है, इसको बैग में डाल देती हूँ। जब उसको वहाँ पर कैप की ज़रूरत लगेगा तो सिया पहन लेगी। अभी मैं कैप लगा दूँगी तो इसके बाल मतलब इधर उधर हो जाएगा। और मैं बैग लगा दी हूँ सिया को, तो सिया रेडी हो गई है। आज सिया अपने पापा के साथ गई है स्कूल, उसके पापा छोड़ने गए हैं। तो मैं इधर सारे काम अपना समेट लेती हूँ। और अंश को भी इसके पापा ही नहला दिए हैं, क्योंकि मैंने बोली थोड़ा सा आप हेल्प कर दीजिए, क्योंकि लेट हो गया था। आज पतिदेव ने थोड़ा हेल्प कर दिए हैं, क्योंकि अंश को भी वही नहलाए हैं और सिया को भी स्कूल छोड़ने चले गए हैं, तो मुझे थोड़ा सा मतलब आराम मिल गया है। तो ये जो सोफ़ा कवर गंदा हो गया था मेरा, तो उसको हटा दी हूँ और दूसरा सोफ़ा कवर इसमें सेट कर दूँगी। और अभी मेरे पास दो ही तीन सोफ़ा कवर है, ज़्यादा नहीं है, तो वही मतलब बदल बदल के मैं बिछाती हूँ। और दिवाली आएगा तो फिर ख़रीदेंगे, क्योंकि हर दिवाली में एक या दो सोफ़ा कवर मतलब ज़रूर ख़रीदती हूँ। तो अभी ज़्यादा सोफ़ा कवर मेरे पास नहीं है, दो ही तीन है, तो वही चेंज करके मैं बिछाती रहती हूँ। और अंश भी नहा लिया है और नहाकर मस्ती कर रहा है। और यहाँ पर मैं अपने लिए चाय चढ़ाई हूँ, तो चाय को अच्छे से उबाल आने दूँगी। और जब मैं चाय पका रही थी ना, तो दूध वाले भैया आ गए थे, तो फिर मैं उनसे दूध लेकर और इंडक्शन पर दूध रख दी थी और गैस पर चाय रख दी थी। चाय मेरा पक रहा है, तब तक के मैं किचन भी समेट लूँगी। और अंश को एक गिलास में दूध निकाल के दे दी हूँ, तो वो बैठकर हॉल में टीवी भी देख रहा है और दूध भी पी रहा है। तो ये थोड़ा सा दूध नाइट वाला बच्चा है, तो इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी और थोड़ा सा पूड़ी भी बचा है तो नाश्ते के काम में मेरा आ जाएगा, फिर दोबारा से कुछ नहीं बनाना पड़ेगा। और मैं ना अपने लिए भी जब सिया के लिए और हस्बैंड के लिए, बच्चे के लिए नाश्ता बनाती हूँ तो अपने लिए भी बना देती हूँ। मैं गरम के चक्कर में दोबारा गैस पोंछना नहीं चाहती हूँ, तो मैं अपने लिए भी बना लेती हूँ उसी समय। और ये देखिए जो लाइटर है, चाकू है, सबको मैं अच्छे से पोंछ कर और यहाँ पर रख दूँगी। और अभी मेरा चाय भी पक गया है, तो चाय अपने लिए निकाल लेती हूँ। और अंश अभी दूध पी रहा है, तो मैं भी जाकर वहीं पर बैठकर चाय पीऊँगी। और फिर किचन, चाय पीने के बाद मैं पूरे किचन को अच्छे से पोंछ कर क्लीन कर दूँगी। अभी मैं हॉल में आ गई हूँ और यहाँ पर अंश देख सकते हैं दूध पी रहा है और टीवी देख रहा है। और ये ना ज़्यादातर पैना निकी ही देखता है या हाथी राजा, इसको दो ही कार्टून ज़्यादा पसंद है। और ये ना जब मैं काम करती हूँ तो इसको टीवी लगा कर दे देती हूँ कि लो तुम देखो मैं अपना काम निपटाती हूँ। और मैं इसको टीवी लगा के नहीं दूँगी ना तो ये एक भी काम मुझे नहीं करने देगा, एक भी काम नहीं। और अभी कितने आराम से बैठ कर दूध पी रहा है और टीवी देख रहा है। और मैं चाय पी ली थी, उसके बाद मैं पूरे किचन को अच्छे से क्लीन कर दी हूँ। आप देख सकते हैं ये जो ऊपर वाले गैस का है इसको भी अच्छे से धो डाली थी और सारे बर्तन भी धो दी हूँ।
आज की वीडियो यहीं तक था दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आते हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सुझाव ज़रूर दीजिएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में।